दिन कैसा रहा और आपका क्या ऑब्जर्वेशन है, और सत्र का जब आगाज ऐसा है तो अंजाम कहाँ तक होगा?
हर साल चलता है, जब नए साल में राज्यपाल आती हैं पहले सत्र को संबोधित करने तो विपक्ष में पोस्टर, बैनर, कागज़ के गोले चलते हैं, नारेबाजियां होती रही हैं। लेकिन आज जो धक्का मुक्की मारपीट की गई, ऐसा पहले कभी नहीं होता था और ऐसा अधिकारियों ने सरकार की नज़र में नंबर बढ़ाने के लिए किया है और पत्रकारों के साथ बदसलूकी की है। लेकिन आप UTTAR PRADESH में इस समय दो स्थितियां देख सकते हैं। एक और सरकार UTTAR PRADESH में विकास और तरक्की के बड़े दावे कर रही है, इन्वेस्टर समिट हो रही है, जी ट्वेंटी सम्मेलन हो रहा है। दूसरी ओर इसी UTTAR PRADESH में उद्योग काम धंधों के विकास के विपरीत कानपुर देहात जैसी घटनाएं भी हुई। कई सारे मुद्दे भी हैं जिनको लेकर सदन में, विधानसभा में हंगामा तो स्वाभाविक है। अच्छा, जब बीजेपी विपक्ष में भी तो उसने भी यही किया था। जो आज जो सत्ता में रहता है वो नैतिकता की दुहाई देता है, जो विपक्ष में रहता है कहता है जनता की आवाज़ है, उसके मुद्दों पर चर्चा नहीं हो रही है। आज विधानसभा में दो बड़ी ताकतें हैं, एक भाजपा का गठबंधन है, एक समाजवादी पार्टी का गठबंधन है। और ये बसपा और कांग्रेस की गिनती तो बहुत कम है। अगर टीवी और अखबार न छापे तो जान भी ना पाए लोग कि इनके कितने विधायक बोले और क्या हुआ। तो बात लेकिन ये जब भी करेंगे तो ये चाहते हैं कि विपक्ष में देखिए एकजुटता तो है नहीं। का बसपा और कांग्रेस ये दोनों सपा के खिलाफ बोलते हैं, भाजपा के पक्ष में भी हो जाता है। ये कहते हैं ना भाजपा के साथ है ना सपा के साथ है। तो ये अगर विपक्ष के साथ नहीं तो अपने आप ही सत्ता पक्ष को लाभ हो जाता है उसका। अब विधानसभा में सरकारी कामकाज होगा, अगर ऐसे बवाल चलता रहा तो सरकार अपना बजट पास कराएगी और दो चार दिन में करेगी बहस वहस, उसका चली जाएगी। छः तारीख से पहले सत्र शायद खत्म हो जाए, क्योंकि होली है, त्यौहार है और होली मिलन शुरू हो जाता है उसके बाद काफ़ी दिन तक। तो आज इसमें भी चर्चा हुई कि ज़्यादा चलेगा नहीं। देखिए, हमारे प्रदेश में एक संभावना विपक्ष के हाथ में एक हमेशा चीज़ रहती है, कानून व्यवस्था का मुद्दा, महंगाई, बेरोजगारी, बिजली, पानी और तमाम सारे ऐसे मुद्दे हैं, भ्रष्टाचार, जिन पर जब चाहे चर्चा करिए, जब चाहे आंदोलन करिए। लेकिन आप देखिए कि कानपुर देहात में कितना विपक्षी दल पहुंच पाए गांव तक। यहीं से ऐलान करके जाते हैं, रास्ता में कानपुर उन्नाव टोल प्लाजा पे वहां रोक लिए गए, चाय पानी थाने में पिए, लौट आए। जब शोर ढोल नगाड़ा मजीरा लेके जाओगे तो कौन शासन सत्ता जाने देगी। और हाँ के यहाँ पर हंगामा करो।
तो ये बड़ा ही विचित्र है सियासत में कि टीवी पे आ जाए, मीडिया में आ जाए, सियासत चमकती रहे।
जी।
अब सड़क का संघर्ष कहाँ रहा? अच्छा, बीजेपी के लिए इस सत्र में एक फायदा ये हुआ कि राजभर जी बैठे हैं, उनका मौन समर्थन भी है और खुला समर्थन भी है। जहां पर मौन है मौन, तो बीजेपी के एक नया सहयोगी भी सदन में मोर्चा लेने के लिए मिल रहा है।
हम्म।
आज तो पहले दिन था, अभी अटैक बोलेंगे वो अखिलेश यादव की पार्टी पर। लेकिन इतना जरूर है कि विपक्ष की उपयोगिता बहुत है। ताकत, शक्ति जब भी आती है किसी के पास तो अपने साथ निरंकुशता लाती है, और निरंकुशता पर अंकुश रखने के लिए विपक्ष को बनाया गया है। आज UTTAR PRADESH में संयोग से विपक्ष मजबूत है, तो उसको तो सरकार से सवाल करना चाहिए क्योंकि जनता ने उसको इसी काम के लिए बैठाया है कि आप मुद्दे उठाइए, आजम खां का, अब्दुल्ला का मुद्दा उठाइए, इरफान सोलंकी का मुद्दा उठाइए और तमाम सारे और मुद्दे UTTAR PRADESH में,
जी। हाँ, महंगाई, स्वास्थ्य, शिक्षा, रोजगार और जो कमिटमेंट, किसान, बिजली, इन सब के मुद्दों को उठाना है विपक्ष को, यही तो दायित्व है अपोजिशन का।
ये सब भी मुद्दे, बिल्कुल। तो ये समाजवादी पार्टी ने आज प्रदर्शन किया और देखा लोगों ने। देखिए UTTAR PRADESH में मैंने कहा एक और धारा है, जितना एमओयू हुआ है 35 लाख करोड़ का, अगर 25% भी आया तो UTTAR PRADESH में रोजगार की बहार आ जाएगी, बहुत बड़ी चीज होगी। हमारे युवाओं को काम खोजने अब UTTAR PRADESH के बाहर नहीं जाना पड़ेगा। लेकिन अभी तक तो राशन ही काम कर रहा है बीजेपी का और 500 रुपया वाला सिस्टम। अब ये धीरे धीरे फैक्ट्रियाँ वैक्ट्रियाँ आए, बढ़े कुछ मामला, तब देखा जाए, समझा जाए। लेकिन ये जरूर है कि लोकतंत्र में जनता की और मीडिया की आवाज़ को दबना नहीं चाहिए, न विपक्ष की आवाज़ दबनी चाहिए।
जी।
जिस दिन लोकतंत्र में मीडिया, जनता और विपक्ष की आवाज़ दब जाएगी, उस दिन सरकार पर सत्ता का नशा चढ़ जाएगा और नशा खराब होता है। इसलिए कोई भी सरकार हो उसको जगाए रखने का काम यही तीन लोग करते हैं और ये हमेशा होते रहना चाहिए।
जी वीरेंद्र जी।
ब्रजेश जी एक साहित्यकार हैं, वसीम बरेलवी, उनका एक शेर है कि मोहब्बत ना समझ होती है, समझाना ज़रूरी है, और जो दिल में है उसे आंखों से कहलाना ज़रूरी है। और नई उम्र की खुद मुख्तारियों को कौन समझाए कि कहाँ से बच के चलना है, कहाँ जाना ज़रूरी है, और वसूलों पर आँच आए तो टकराना ज़रूरी है, और जिंदा हो तो जिंदा नज़र आना ज़रूरी है।
बहुत बढ़िया बात कही वीरेंद्र जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, धन्यवाद हमारे साथ इस परिचर्चा में जुड़ने के लिए।